Hello everyone, this is your educator Mansi Gupta. Welcome to Ready for Study.
ये बोलना है।
आज हम क्लास सिक्स की मैथमेटिक्स की वर्कशीट करने जा रहे हैं। ये आपकी मैथ्स वर्कशीट 37 है और इसकी डेट है 18 नवंबर 2021। ठीक है स्टूडेंट, तो यहाँ पर आपको अपना नाम लिखना है, यहाँ पर आपको अपने टीचर का नाम लिखना है जो आपको मैथ्स पढ़ाते हैं। बच्चे, आज की जो वर्कशीट है वो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली है, तो आपको इसको बहुत ही ध्यान से केयरफुली समझना है। आज हम पढ़ेंगे Estimation के बारे में। Estimation का मतलब होता है कि देखो, जब आपके, अब जब आप लोग जो है इकट्ठे होते हो ग्रुप में, ठीक है, बहुत सारे बच्चे इकट्ठे होते हैं ग्रुप में, ठीक है, जब आपकी स्कूल की असेंबली होती है तो सारे बच्चों को तो काउंट कर पाना पॉसिबल नहीं है ना पूरे स्कूल के बच्चों को। तब क्या करते हैं टीचर्स जो है ना, टीचर्स जो है ना एक अनुमान लगाते हैं, एस्टिमेट करते हैं कि यार शायद, शायद पूरे स्कूल के प्ले ग्राउंड में हज़ार से बारह सौ बच्चे होंगे, ठीक है, थाउजेंड या वन थाउजेंड तक के करीब बच्चे होंगे। तो जो वो उन्होंने जो राउंड फिगर में नंबर बताया ना, उस राउंड फिगर के नंबर को बोलते हैं Estimation. हिंदी में बोलते हैं इसको लगभग लगभग कि सौ हज़ार बच्चे होंगे, है ना, तो इसको बोलते हैं Estimation. अब देखो, अब आपको पेपर में बोलेगा कि एस्टिमेट निकालो, तो आपको राउंड फिगर निकालनी पड़ेगी। अब राउंड फिगर निकालने के तरीके होते हैं। अब देखो, अब आप इसको वर्कशीट से पढ़ोगे समझोगे तो आप बहुत कंफ्यूज होगे, तो हम इसको बहुत ही सरल लैंग्वेज में इसको समझाने का प्रयास करेंगे आपको। Rounding off place round pattern. देखो यूनिट प्लेस देखते हैं हम सबसे पहले। अगर हम अभी हम सीखेंगे कि एस्टिमेट टू नियरेस्ट टेंस, अभी हम देखेंगे सिर्फ टेंस में, अगर नियरेस्ट टेंस बोलेगा तो कैसे सॉल्व करना है, ठीक है। हम जब नियरेस्ट टेंस की बात करते हैं तो क्या देखते हैं ना कि जो लास्ट का नंबर है वो पाँच से ज़्यादा है या पाँच से कम है, ठीक है। तो देखो हम यहाँ पे देखते हैं कि लास्ट का नंबर जो है टू है, यानी कि फाइव से कम है, ठीक है। तो क्या हो जाएगा इसको, ये सेवेंटी टू किसके किसके बीच में आता है, या तो पड़ता है सेवेंटी के बीच में या फिर पड़ता है एट्टी के बीच में, इन दोनों के बीच में पड़ता है, है ना। लेकिन ज़्यादा पास किसके पड़ता है, सेवेंटी के पास पड़ता है, ठीक है। अगर ये लास्ट का नंबर पाँच से ज़्यादा होता ना, तब ये नियरेस्ट किसके पास पड़ता, एट्टी के पास पड़ता। तो हम इसको क्या लिखते हैं, नियरेस्ट टेंस का लिखते हैं एट्टी। लेकिन यहाँ तो सेवेंटी टू है ना बेटा, तो क्या कर रहे हैं, सेवेंटी टू में जो टू है वो तो पाँच से क्या है, कम है, तो ये नंबर सेवेंटी के पास में पड़ेगा, तो नियरेस्ट टेंस क्या हो जाएगा इसका, सेवेंटी हो जाएगा, ठीक है। अब देखो यहाँ पर दिया हुआ है वन हंड्रेड ट्वेंटी सेवन। अब आप कंफ्यूज हो जाओगे कि इसका नियरेस्ट टेन कैसे निकालेंगे, तो आपको बिल्कुल कंफ्यूज नहीं होना है, बस आपको ना जब भी नियरेस्ट टेंस बोले तो आपको बस लास्ट का नंबर देखना है। क्या है लास्ट का नंबर, सेवन है, ठीक है, तो पाँच से ज़्यादा है। और जब हम नियरेस्ट टेंस निकालते हैं तो सिर्फ लास्ट के दो नंबर देखते हैं। अब लास्ट के दो नंबर क्या है हमारे, ट्वेंटी सेवन है। यहाँ पे समझो आप, लास्ट के नंबर क्या है, ट्वेंटी सेवन है, तो ट्वेंटी सेवन किसके किसके बीच में पड़ेगा, या तो ट्वेंटी या फिर थर्टी। थोड़ा सा समझने की कोशिश करना क्योंकि मेरे पास पेन टैब नहीं है तो मेरे को माउस से डायरेक्ट लिखना पड़ता है, बहुत मुश्किल पड़ता है तो थोड़ा बहुत टेढ़ा मेढ़ा हो जाता है, बट फिर भी समझ आ रहा है ना आपको, बस आप समझने की कोशिश करो, आपके लिए वो ज़रूरी है। ट्वेंटी सेवन है, ठीक है, तो किसके पास पड़ेगा? ट्वेंटी के पास तो नहीं पड़ेगा क्योंकि लास्ट का नंबर सेवन से ज़्यादा, लास्ट का नंबर फाइव से ज़्यादा है, सेवन है, है ना, तो ये थर्टी के पास पड़ेगा, तो इसका आंसर हो जाएगा वन थर्टी, ठीक है। बेटा आपको सिर्फ लास्ट के दो ही नंबर चेंज करने हैं, अब आगे चाहे कुछ भी हो, ठीक है। अब देखो वन फाइव टू इसको भी हम बिल्कुल भी नहीं देखेंगे, हम लास्ट के सिर्फ दो नंबर देखेंगे, ठीक है, और दो नंबर में भी सिर्फ जो ये वाला नंबर है ना इसको कंसिडर करेंगे हम, ठीक है। तो वन, अब आप देखो क्या है, सेवेंटी फाइव दिया हुआ है, ठीक है, तो किसके अब किस किस किसके बीच में पड़ेगा, पहले इसको क्लीन करते हैं हम, आपको समझने में ताकि आसानी हो। हाँ, अब देखो सेवेंटी फाइव किसके किसके बीच में पड़ेगा, या तो सेवेंटी या फिर एट्टी, है ना, इन दोनों के पास पर पड़ेगा, ओके। तो देखो क्या करना है हमारे को, सेवेंटी या एट्टी के पास में पड़ेगा, है ना। तो देखो हम लास्ट का नंबर देखते हैं पाँच से ज़्यादा होना चाहिए, लेकिन इस बार तो हमारे को लास्ट का नंबर ही पाँच पड़ गया है, तो हम क्या लिखेंगे, इसको हम आगे बढ़ा के लिख देंगे एट्टी, ठीक है। जब भी आपका लास्ट में पाँच दिया हुआ हो और आपको नियरेस्ट टेंस में बदलना है तो उसको आप आगे वाला बढ़ा के लिख दिया करो, सेवेंटी और एट्टी में से एट्टी कर देना इसको। देखो यहाँ पे भी एट्टी करा हुआ है, ठीक है। तो आई होप आप नियरेस्ट टेंस निकालना सीख गए होंगे। अब हम बात करेंगे नियरेस्ट हंड्रेड्स की। जब हम नियरेस्ट हंड्रेड्स देखते हैं तो हम लास्ट के तीन नंबर बदलते हैं सिर्फ, ठीक है, और तीन नंबर में भी हम देखते हैं किसको है, लास्ट के दो नंबर को। टेंस में हम सिर्फ लास्ट का एक नंबर देखते हैं और हंड्रेड में हम लास्ट के दो नंबर देखते हैं। लास्ट के दो नंबर अगर पचास से कम है तो हम क्या करेंगे, इसको कम वाले उसमें लिख देंगे। अब मान लो देखो मेरे को क्या दिया हुआ है, मेरे को दिया हुआ है फाइव हंड्रेड टेन दिया हुआ है, यहाँ पे समझो आप फाइव हंड्रेड टेन दिया हुआ है, और ये कौन से कौन से हंड्रेड नंबर के बीच में पड़ता है, या तो ये फाइव हंड्रेड के बीच में पड़ेगा, है ना, या फिर ये किसके पास पड़ेगा, या फिर ये पास में पड़ेगा सिक्सटी के। अब हम कैसे बताएँ कि फिफ्टी के फाइव हंड्रेड के पास पड़ेगा या सिक्स हंड्रेड के पास पड़ेगा, हम लास्ट के दो नंबर देखते हैं। लास्ट के दो नंबर अगर पचास से कम है तो क्या करेंगे हम, अगर पचास से कम है तो इसको यहाँ वाले में लिख देंगे, और अगर पचास से ज़्यादा है तो फिर इसको यहाँ पे लिख देंगे। पर यहाँ पे तो हमारा टेन है और वो पचास से कम होता है, फिफ्टी से कम होता है, तो क्या करेंगे हम पाँच सौ कर देंगे इसको। तो यहाँ पे इसने पाँच सौ कर दिया, ठीक है। अब देखो सिक्स एट सिक्स थ्री है, अब आप बोलोगे ये तो बड़ा नंबर आ गया, तो बिल्कुल कंफ्यूज नहीं हो रहा है आपको, तो सिर्फ लास्ट के तीन नंबरों को चेंज करना है ना आपको। एट सिक्सटी थ्री है, पहले क्लीन करते हैं हम इसको। हमारे को क्या बोला हुआ है, एट सिक्सटी थ्री, लास्ट के तीन नंबर देखो आप सिर्फ एट सिक्सटी थ्री, ठीक है बेटा, एट सिक्सटी थ्री है, तो किसके किसके बीच में पड़ेगा, या तो ये पड़ेगा आपका एट हंड्रेड के बीच में, ठीक है, या फिर ये पड़ेगा आपका किसके बीच में, नाइन हंड्रेड के बीच में, और ज़्यादा पास किसके पड़ेगा? ज़्यादा पास पड़ेगा किसके? लास्ट के दो नंबर देखो, लास्ट के दो नंबर पचास से कम है, पचास से ज़्यादा है। पचास से ज़्यादा है ना तो ये फिर ज़्यादा वाले में बढ़ा दो, नाइन हंड्रेड लिख दो इसको। तो हमने क्या लिख दिया? सिक्स थाउज़ेंड नाइन हंड्रेड लिख दिया, ठीक है? आई होप आप नियरेस्ट हंड्रेड भी समझ गए होंगे। अगर हम बात करें नियरेस्ट थाउज़ेंड की, तो ये समझना बहुत ज़रूरी है थाउज़ेंड वाला, ठीक है? तो देखो थाउज़ेंड क्या होता है? टेन थाउज़ेंड है ना, eleven thousand, twelve thousand, thirteen thousand, fifteen thousand, sixteen thousand, ये होते हैं आपके थाउजेंड्स के नंबर। ओके, तो अगर हम बात करें थाउजेंड की, तो थाउजेंड में हमें चारों नंबर बदलने पड़ेंगे। अब देखो आपको दिया हुआ है one hundred two one one thousand two hundred thirty seven, one two three seven दिया हुआ है, ठीक है। तो ये किसके किसके बीच में पड़ेगा? ये तो यहाँ तो पड़ेगा थाउजेंड के बीच में, या फिर किसके पास में पड़ेगा? यहाँ पड़ेगा टू थाउजेंड के बीच में, ठीक है। तो आप बताओ, जब हम नियरेस्ट हंड्रेड में बदलते हैं ना, तो हम लास्ट के तीनों नंबर देखते हैं। लास्ट के तीनों नंबर अगर 500 से ज़्यादा हैं तो हम इसको ज़्यादा वाले में लिख देते हैं बढ़ा के, लेकिन अगर लास्ट के तीन नंबर 500 से कम है तो उसको हम कम वाले में रखेंगे। अब लास्ट के तीन नंबर क्या है? 237 है, है ना। तो क्या करेंगे, हम इसको कम वाले में रखेंगे, थाउजेंड ही कर देंगे इसको। यहाँ पे इसने भी थाउजेंड कर दिया, ठीक है। तो आई होप आप ये नियरेस्ट हंड्रेड और टेन समझ गए होंगे। अब आपको यहाँ पे कुछ क्वेश्चन आंसर दिए हुए हैं जिसको हम समझने की कोशिश करते हैं। अब आपको उसने बोला है कि इसको नियरेस्ट टेंस पे बदलना है आपको, ठीक है। तो मैंने आपको बताया ना, नियरेस्ट टेंस में हम सिर्फ लास्ट के दो नंबर बदलते हैं और दो नंबर में भी हम सिर्फ लास्ट का नंबर देखते हैं। लास्ट में दिया हुआ है टू, तो देखो या तो ये नंबर नाइन्टी टू क्या, यहाँ तो ये नाइन्टी पे पड़ेगा, है ना, या फिर किसके बीच में पड़ेगा, या फिर ये पड़ेगा हंड्रेड के बीच में। ओके, तो अब आपको क्या करना है, अब आप बताओ, ये लास्ट लास्ट के टू है ना, तो इसको हम क्या करेंगे, एट हंड्रेड नाइन्टी कर देंगे, है ना। तो यहाँ पर जो है आपको क्या करना है, यहाँ पर थोड़ा सा मैंने गलती कर दी है आपकी, ये मत लिखना, आपको क्या लिखना है, आपको आंसर लिखना है six seven eight nine zero, ठीक है। क्यों लिखना है ज़ीरो, क्योंकि यहाँ पर देखो 92 जो है वो 90 या 100 में आएगा और लास्ट का नंबर 2 है और 2 जो है 5 से कम होता है, तो इसलिए हमने इसको 90 में कर दिया, ठीक है। चलो, तो आप जो है यही वाला आंसर लिखना six seven eight nine zero. Last का। अब देखो यहाँ पे आपको फिर से नियरेस्ट टेंस पे बदलना है और नंबर क्या दिया हुआ सेवेंटी एट। पहले इसको ऊपर वाले को क्लीन करते हैं। देखो आपको पता है कि आपको सेवेंटी एट मिला है, सेवेंटी एट या तो बेटा सेवेंटी में पड़ेगा, ठीक है, या फिर आपका ये एट्टी में पड़ेगा, ठीक है? तो दोनों में से कोई सा एक करना पड़ेगा आपको। अब देखो लास्ट का जो नंबर है वो एट है और वो फाइव से ज़्यादा है तो हम इसको ज़्यादा वाले में लिखेंगे, यानी कि एट्टी में लिखेंगे। इसलिए हमने क्या करा, two thousand sorry twenty four thousand five hundred eighty, ठीक है? तो टेंस भी हमारे को सिर्फ लास्ट के दो नंबर बदलने होते हैं, आपको ऊपर ज़्यादा बड़ा नंबर आएगा तो घबराना नहीं है, सिर्फ लास्ट के दो नंबर देखो और सब कुछ जैसा है वैसा उतार दो, ठीक है? अब हम बात करेंगे नियरेस्ट हंड्रेड की, तो नियरेस्ट हंड्रेड में हम लास्ट के तीन नंबर बदलते हैं, ठीक है? लास्ट के तीन नंबर क्या है, फाइव हंड्रेड ट्वेंटी वन है, तो या तो ये पाँच सौ के बीच में पड़ेगा या छः सौ के बीच में पड़ेगा। अब लास्ट का नंबर क्या है, ट्वेंटी वन, जो कि पचास से कम है, तो हम इसको पाँच सौ की कैटेगरी में रख देंगे। तो seven seventy six thousand five hundred मैंने इसका नियरेस्ट थाउजेंड हो गया, ठीक है? राउंड फिगर में ये आ जाएगा। थाउजेंड हंड्रेड का भी ऐसे हो जाएगा, थाउजेंड का भी ऐसे हो जाएगा। तो बस आप अच्छे से समझ चुके होंगे कि कैसे कैसे करना है, ठीक है? अगर आपको चीज़ें अच्छे से समझ में आई है, वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ इस वीडियो को शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ, ताकि और बच्चे भी इस चीज़ को समझ सकें और इसका बेनिफिट उठा सकें। अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट करके मुझे भी बताना कि वीडियो कैसा लगा, और अगर आप चैनल पर नए तो सब्सक्राइब करना मत भूलना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट वर्कशीट के साथ, तब तक के लिए thank you so much, bye bye.